नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 मार्च मंगलवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर का इस्तीफा, पीएम मोदी ने 10 नई वंदे भारत ट्रेनों को दिखाई हरी झंडी। सीएम bhajanlal sharma बोले, 2004 से 2014 तक congress सरकार ने योजनाओं को किया ठप। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की गिरफ्तारी पर हाईकोर्ट ने बढ़ाई रोक और चार राज्यों में 30 जगह एनआईए की रेड। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा के सबसे बड़े सियासी उलटफेर में सीएम मनोहर लाल खट्टर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनके साथ सभी मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया है। चंडीगढ़ में आधे घंटे बाद विधायक दल बैठक होने वाली है, जिनमें विधायक दल के नए नेता का चुनाव किया जाएगा। सीएम की रेस में नायाब सिंह सैनी और अनिल विज टॉप पर हैं। इस बीच जेजेपी ने अपने विधायकों की बैठक बुलाई है, जिससे तीन विधायकों के गायब होने की खबर है। प्रधानमंत्री narendra modi आज गुजरात के दौरे पर हैं। वे सुबह करीब 9 बजे अहमदाबाद एयरपोर्ट पहुंचे, जहां से वे सीधे साबरमती डी कैबिन के पास रेलवे के कार्यक्रम में शामिल हुए। उन्होंने पिचासी हजार करोड़ रुपए से अधिक की रेल परियोजनाओं की आधारशिला रखी और राष्ट्र को समर्पित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने यहां 10 नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई। ये ट्रेनें Ahmedabad, Mumbai central, Secunderabad, Visakhapatnam, Mysuru, doctor MGR central Chennai, Patna Lucknow, new Jalpaiguri Patna, Puri Visakhapatnam, Lucknow Dehradun, Kalaburagi, sir M Visvesvaraya terminal Bengaluru, Ranchi Varanasi और खजुराहो दिल्ली रूट पर चलेंगी। राजस्थान मुख्यमंत्री bhajanlal sharma आज जैसलमेर के दौरे पर हैं, जहां वे रेलवे स्टेशन पर विभिन्न परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास कार्यक्रम में शामिल हुए। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अटल जी के नेतृत्व में चहुमुखी का विकास हुआ है। क्षेत्रीय जातीय आधार पर नहीं, जनता को आधार बनाकर किया। पीएम ग्राम सड़क योजना से सड़क तंत्र मजबूत हुआ, गांव को सड़कों से जोड़ने का काम किया गया। 2004 से 2014 तक congress सरकार ने योजनाओं को ठप किया। मोदी जी ने वापस सड़क तंत्र को मजबूत करने का काम किया। रेलवे और हाईवे के महत्वपूर्ण काम हुए। राजस्थान हाईकोर्ट ने Sanjeevani multi state credit cooperative society मामले में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की गिरफ्तारी पर रोक और उनके खिलाफ कोर्ट की मंजूरी के बिना कोई आरोप पत्र दाखिल नहीं करने की राहत को 20 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। न्यायाधीश कुलदीप माथुर के एकल पीठ में शेखावत के अधिवक्ता और राज्य सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता अनिल जोशी ने संयुक्त रूप से सुनवाई की अगली तारीख तय करने का अनुरोध किया है। इस पर कोर्ट ने अगली सुनवाई 20 अप्रैल मुकर्रर की है। पूर्ववर्ती सुनवाई पर कोर्ट ने एसओजी को ये छूट दी थी कि एजेंसी गवाहों के साथ साथ संदिग्धों से साक्ष्य मौखिक या दस्तावेजी साक्ष्य एकत्र कर सकेगी।
नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने मंगलवार को चार राज्यों में तीस ठिकानों पर छापा मारा। एनआईए ने विभिन्न मामलों में एक्शन लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चंडीगढ़ में भी कुछ जगहों पर एनआईए का सर्च ऑपरेशन जारी है। पंजाब के मोगा में कई ठिकानों पर छापेमारी जारी है। जेएन भर्ती परीक्षा 2020 पेपर लीक मामले में गिरफ्तार दौसा के हर्षवर्धन मीणा की करीब पाँच करोड़ रुपए की कीमत की बेनामी संपत्ति का पता चला है। एसओजी ने 20 फरवरी को हर्षवर्धन को गिरफ्तार किया था। इसके बाद उनतीस फरवरी को उसके जयपुर और दौसा में चार ठिकानों पर छापे मारे गए थे, जिसमें कृषि जमीन और प्लॉट के दस्तावेज मिले थे। हर्षवर्धन के ससुराल से भी दस्तावेज मिले थे। जमीनों के जो दस्तावेज मिले हैं वे जमीनें हर्षवर्धन के नाम नहीं हैं। जब हर्षवर्धन से पूछा गया कि उसके नाम जमीन ही नहीं है तो असली दस्तावेज उसके पास क्यों रखे गए हैं, तब हर्षवर्धन जवाब नहीं दे पाए। अब एसओजी उन व्यक्तियों के बारे में पता लगा रही है कि वे कौन हैं, उनका हर्ष से क्या संबंध है और उनकी आर्थिक स्थिति कैसी है, क्या वे जमीन खरीद सकते हैं। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे लोकसभा चुनाव से दूरी बना सकते हैं। सोमवार को congress की दूसरी लिस्ट के मंथन को लेकर हुई मीटिंग के बाद सूत्रों का कहना है कि हो सकता है कि खड़गे इस बार चुनाव नहीं लड़ें। बताया जा रहा है कि खड़गे चाहते हैं कि वे congress के चुनावी कैंपेन को लीड करें और अपने पर्सनल कैंपेन में व्यस्त न हो जाएं। सात मार्च को हुई congress सीईसी की मीटिंग में कर्नाटक के गुलबर्गा से खड़गे का ही नाम फाइनल किया था। हालांकि पार्टी ने इसका ऐलान नहीं किया था। भजनलाल सरकार में मंत्री ओटाराम देवासी को हार्ट अटैक आया है। उन्हें जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल के आईसीयू में दाखिल करवाया गया है। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। केंद्र सरकार ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके साथ ही ये कानून देश भर में लागू हो गया है। इसके बाद सरहदी जिले बाड़मेर पाक विस्थापित कॉलोनी में दिवाली सा माहौल है। पाक विस्थापितों ने ढोल की थाप पर डांस किया। छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्ग झूमते नजर आए, पटाखे चलाए और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर बधाई दी। इसके बाद अब उन्हें भारतीय नागरिकता मिलना आसान हो जाएगा। पाक विस्थापित संरक्षण समिति के नरपत सिंह धारा के मुताबिक पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में रहने वाले हिंदुओं पर किस तरीके से अत्याचार होते हैं, उन सब अत्याचारों को देखते हुए देश के पीएम और गृह मंत्री ने बड़ी सोच रखते हुए उन लोगों को राहत प्रदान करते हुए सीएए लागू किया है। सीएए लागू होने से अब नागरिकता मिलने में सहूलियत होगी, साथ ही मूलभूत सुविधाओं समेत बच्चों की शिक्षा और अन्य मूल दस्तावेजों की सुविधा में भी इजाफा होगा। नागौर जिले की थांवला थाना पुलिस ने अवैध मादक पदार्थों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने करीब सत्तावन लाख रुपए का दो सौ पिचासी ग्राम स्मैक पाउडर जब्त कर दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही मादक पदार्थ के परिवहन में इस्तेमाल की जा रही एक कार भी जब्त की गई है। पुलिस की ओर से इस पूरे मामले में आरोपियों से अब भी गहन पूछताछ की जा रही है। थांवला थाना अधिकारी सूरजमल ने बताया कि इस पूरे मामले में हमने मादक पदार्थ तस्करी के आरोपी नागौर जिले की मेड़ता रोड थाना क्षेत्र के छापरी खुर्द गांव के गरीब राम और नागौर जिले के मेड़ता रोड के गौरव बिश्नोई को गिरफ्तार किया है। दरअसल हमें अचानक पुलिस अधीक्षक कार्यालय से नाकाबंदी करने के निर्देश मिले थे, जिस पर हमने एनएच अट्ठावन बाईपास थांवला सरहद पर नाकाबंदी शुरू कर दी।
सीकर जिले में बुजुर्ग का एटीएम कार्ड बदलकर हजारों रुपए कैश निकालने का मामला सामने आया है। आरोपी ने बुजुर्ग को बातों में उलझाकर एटीएम कार्ड बदल लिया। मामला सीकर जिले के दांता रामगढ़ थाना क्षेत्र का है। पुलिस को दी रिपोर्ट में पोखरमल जाट ने बताया कि बुजुर्ग दांतारामगढ़ बस स्टैंड स्थित एसबीआई के एटीएम से पैसे निकालने के लिए आया हुआ था। इस दौरान बाहर खड़े एक आरोपी ने बुजुर्ग के एटीएम में जाने से पहले ही बातों में उलझाकर एटीएम कार्ड बदल लिया। कुछ समय बाद बुजुर्ग जब एटीएम कार्ड से पैसा निकालने गया तो एटीएम मशीन ने एटीएम कार्ड इनवैलिड बताया। इस दौरान बुजुर्ग के पास मोबाइल फोन पर एटीएम कार्ड से पैसे निकालने के मैसेज आए। झीलों की नगरी उदयपुर में अब नाव की सवारी के लिए नए पॉइंट पर भी बोटिंग शुरू की जाएगी। इसके लिए नगर निगम ने कवायद शुरू कर दी है। नगर निगम पिछोला के पास दूध तलाई और शहर के अहमदाबाद मार्ग पर गोवर्धन सागर पर पैडल बोट शुरू की जाएगी। इसके लिए निगम की गैरेज समिति ने फैसला कर दिया है और अब अधिकारियों को इस पर काम शुरू करने के लिए कहा गया है। असल में गोवर्धन सागर तालाब के पास टूरिस्ट को रोकने के लिए कवायद शुरू की गई। इसके तहत वहां पर पन्नाधाय टापू बनाया गया, जहां पर टूरिस्ट आकर पन्नाधाय की गौरव गाथा को जानने और समझने के लिए बहुत कुछ बताया गया। टापू से गोवर्धन सागर झील का दृश्य देखने के साथ ही फोटोग्राफी का पॉइंट है। भाजपा की केंद्रीय चुनाव समिति की दूसरी बैठक में सात राज्यों के कैंडिडेट्स पर चर्चा हुई। ये मीटिंग सोमवार रात तक चली और इसमें नब्बे कैंडिडेट्स के नाम फाइनल किए गए। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से बताया गया कि नामों का आधिकारिक ऐलान जल्द किया जा सकता है। भाजपा की पहली लिस्ट दो मार्च को आई थी। इसमें सोलह राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों में एक सौ पचानवे कैंडिडेट्स के नाम जारी हुए। नकदी संकट और कानूनी लड़ाई का सामना कर रही एयरलाइन कंपनी स्पाइस जेट की chief commercial officer Shilpa Bhatia और chief operating officer Arun Kashyap ने रिजाइन कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भाटिया और कश्यप साथ मिलकर नया चार्टर एयरलाइन बिजनेस शुरू करेंगे। congress पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की दूसरी बैठक सोमवार शाम को हुई। पार्टी हेडक्वार्टर में हुई बैठक में congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी और सीईसी के मेंबर शामिल हुए। बैठक में राजस्थान और उत्तराखंड के वरिष्ठ congress नेता मौजूद रहे। आज पार्टी की दूसरी लिस्ट आ सकती है। पार्टी सूत्रों के मुताबिक ashok gehlot के बेटे वैभव को टिकट दी जा सकती है। सीईसी की पहली मीटिंग सात मार्च को हुई थी। अगले दिन उनतालीस सीटों के लिए पहली लिस्ट जारी की थी। इसमें छत्तीसगढ़, कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप, मेघालय, नागालैंड, सिक्किम, तेलंगाना और त्रिपुरा की लोकसभा सीटों के लिए नामों की घोषणा की गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।